हेलो दोस्तों, welcome to gk guru YouTube channel है। और दोस्तों आपको पता होगा कि अब ग्रुप डी के लिए पोस्ट प्रेफरेंस पर आई जाएगी और उसके तहत पूछा जाएगा कि आप किस डिपार्टमेंट में या फिर किस तरह की आप जॉब करना चाहते हैं। दोस्तों मैं लगभग आपको 10 या 11 ऐसी पोस्ट बताऊंगा जिसको आपको प्रेफरेंस में नहीं भरना। इससे अच्छा था दोस्तों आप नौकरी करना छोड़ दो, वरना फिर सारी ज़िंदगी पछताओगे अगर आपने ये डिपार्टमेंट और ये जो प्रेफरेंस इसमें फिल की है तो। तो इनके बारे में जान लेते हैं दोस्तों कौन कौन से आपको फिल नहीं करनी है। दोस्तों आपको ग्रुप डी में इन पोस्टों को भरने से बचना है, जहां तक हो सके आप इन पोस्टों को मत भरना। जान लेते हैं कि कौन सी पोस्ट है और किस डिपार्टमेंट के तहत आती है। नंबर वन है कुक रिलेटेड पोस्ट, यानी कि जो भी कुक या खाना पकाने वाले से संबंधित पोस्ट है दोस्तों, ये आपको नहीं फिल करनी। और ये डीजी पुलिस और सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के तहत आती है। और ऐसा क्यों है कि आपको ये फिल नहीं करनी, क्योंकि दोस्तों पुलिस विभाग में आपको कभी भी छुट्टी नहीं मिलती, 24 घंटे आपको काम करना पड़ सकता है। और दूसरे नंबर पर दोस्तों क्लीनर रिलेटेड, यानी कि सफाई संबंधित पोंछा मारना या झाड़ू निकालना, ये पोस्ट लगभग दोस्तों सभी डिपार्टमेंट में मिल जाती है। ये पोस्ट आप चाहते तो दोस्तों भर सकते हैं। जो दोस्तों अच्छे पढ़े लिखे हैं, ग्रेजुएशन है, वे दोस्तों शायद इस पोस्ट को नहीं भरेंगे। आप अपने मन से दोस्तों भर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि आप इन पोस्टों को मत भरना अच्छा ही रहेगा। नंबर तीन पर दोस्तों माली। माली दोस्तों ये हॉर्टिकल्चर और अर्बन लोकल बॉडीज डिपार्टमेंट के तहत आती है। माली का दोस्तों आपको पता होगा क्या करना है, पेड़ पौधों की सफाई करना, या फिर जैसे घरौंडा में दोस्तों सब्जी उत्कृष्टता केंद्र हो गया, सिरसा के मंजियाना में दोस्तों फल उत्कृष्टता केंद्र हो गया, तो वहाँ पर दोस्तों ये जॉब लगती है, वहाँ पर भी आपको काम मिल सकता है नर्सरी की देखभाल या पेड़ पौधों को उगाने के लिए। आप देख सकते हैं दोस्तों आपको पोस्ट भरनी है या नहीं भरनी। नंबर पर दोस्तों नंबर चार पर है पीएन कम चौकीदार। दोस्तों जहां पर भी आपको कम दिखे ये पोस्ट तो आपको कभी नहीं भरनी। ये लगभग दोस्तों मोस्टली डिपार्टमेंट में आपको ये पोस्ट मिल जाएगी। और ऐसा क्यों है दोस्तों, क्योंकि आपको पीएन के साथ साथ चौकीदार का काम भी करना होगा। आपको दोस्तों दो तरह की ड्यूटी देनी होगी, दिन में पीएन और रात को आपको चौकीदार लगाया जा सकता है किसी भी डिपार्टमेंट के तहत। और ऐसा ही दोस्तों पोस्ट नंबर पाँच में है माली कम चौकीदार, ये भी सभी डिपार्टमेंट में मिल जाती है लगभग पोस्ट। इसमें भी आपको माली के साथ चौकीदार का काम करना होगा। नेक्स्ट है धोबी या फिर बार्बर, यानी कि बाल काटने वाला मोची दोस्तों। ये पोस्ट दोस्तों लगभग पुलिस डिपार्टमेंट में मिलेगी। और आपको एक बात बता दूं दोस्तों, आपको पुलिस डिपार्टमेंट में चाहे कोई भी जॉब हो आपको वहां पर मत ही भरना अच्छा रहेगा, क्योंकि दोस्तों पुलिस डिपार्टमेंट में लगभग छुट्टी नहीं मिलती, क्योंकि आपको हफ्ते के सात ही दिन काम करना पड़ सकता है, क्योंकि संडे को वहाँ पर छुट्टी नहीं होती, आपको तीस के तीस दिन जाना पड़ेगा महीने में।
नेक्स्ट है वार्ड सर्वेंट। ये वार्ड सर्वेंट दोस्तों अस्पतालों में होते हैं, जैसे मरीज़ की चादर बिछानी या फिर उसकी साफ़ सफाई से संबंधित, जैसे उसके द्वारा अगर खून निकलता है ऐसे वैसे आपको समझ चुके हो क्या करना है। ये स्टाफ नर्स नहीं दोस्तों, स्टाफ नर्स से भी नीचे का काम होता है, मरीज की देखभाल करना, बिस्तर किया, उसकी साफ सफाई के आसपास की। नेक्स्ट है कुक किचन अटेंडेंट, यानी कि कुक से संबंधित है दोस्तों ये भी। नेक्स्ट है स्टेनरी वर्कर या फिर हलवाई हेल्पर दोस्तों, ये पोस्ट भी आपको नहीं फिल करनी चाहिए। दोस्तों ये मैं बता रहा हूँ कि इन पोस्टों को मत फिल करना। अगर आप इन पोस्टों पर काम करना चाहते हैं तो आप अपनी मर्ज़ी से भर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आप मत भरना अच्छा रहेगा। और दोस्तों जहाँ तक मैंने सुना है कि सरकार के द्वारा जो पोर्टल है, जो पोर्टल आपके लिए पोस्ट प्रेफरेंस के लिए भरा जाएगा या खोला जाएगा दोस्तों, उसमें आपसे पूछा जाएगा कि आपको किस पोस्ट पर काम नहीं करना है। आपको दोस्तों उन पोस्टों का नाम भरना है जहां पर आपको काम नहीं करना है। जैसे इन दस पोस्टों को आप भर सकते हैं कि आप मुझे इन पोस्टों पर काम नहीं करना है, बाकी जो अन्य पोस्ट और अन्य डिपार्टमेंट होगी उनमें से आपको जॉब मिल जाएगी उस पोस्ट पर। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.